अजमेर की सिविल लाइन थाने में नाबालिग के साथ छेड़छाड़ करने और उसे जान से मारने की धमकी के साथ ही आत्महत्या कर परिवार को फंसाने की धमकी देने का मामला सामने आया है। मामले में पीड़िता की मां ने सिविल लाइंस थाने में मामला दर्ज करवाया है। पुलिस मामले की जाँच में जुटी है। सिविल लाइंस थाने के सब इंस्पेक्टर हनुमान सिंह ने बताया कि गेगला थाना क्षेत्र की पीड़िता ने थाने पर उपस्थित होकर शिकायत दर्ज करवाई कि 29 अगस्त 2022 को उसकी नाबालिग पुत्री खुंडियास मेले में गई थी, जहां गाँव के ही रहने वाले व्यक्ति ने उसका पीछा किया और सिविल लाइन थाना क्षेत्र में उसका रास्ता रोककर उसके साथ छेड़छाड़ की गई। सब इंस्पेक्टर ने बताया कि पीड़िता ने शिकायत में आरोप लगाया कि इस दौरान गाँव के ही रहने वाले व्यक्ति ने उसे धमकी दी कि अगर उसने किसी को इस बारे में बताया तो वह आत्महत्या कर लेगा और उसके परिवार को जेल भिजवा देगा। इसके बाद नाबालिग डरी हुई घर पहुँची तो उसकी मां ने उससे पूछा तो उसने सारी घटना की जानकारी दी, जिसके बाद नाबालिग की मां ने सिविल लाइन थाने में शिकायत देकर मामला दर्ज करवाया। पुलिस ने पॉक्सो एक्ट की धाराओं में मुकदमा दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है। मामले की जाँच सिविल लाइंस थाना अधिकारी अरविंद चारण द्वारा की जा रही है।
किन धाराओं में मुकदमा दर्ज किया और पीड़िता ने घटना क्या बताई?
गेगल क्षेत्र की रहने वाली पीड़ित पीड़िता ने एक रिपोर्ट दी कि उसकी नाबालिग पुत्री
हम्म हम्म।
मेले में गई थी, वापिस आ रही थी तो काइड चौराहे पर एक लड़के ने उसके साथ अश्लील हरकत की एवं घर पर बताने पर खुद को जान से मारने की धमकी दी। इस पर थाना थाना पर प्रकरण संख्या तीन सौ छप्पन ऑब्लिक बाईस, धारा तीन सौ चौपन, तीन सौ चौपन ए, पाँच सौ छः, I P C सात आठ ग्यारह बारह पॉक्सो एक्ट में दर्ज कर अनुसंधान जारी है।
आपका परिचय।
Hanuman Singh sub inspector.